हमारे घरों में अक्सर लकडी का फरनीचर जरूर होता है शायद ही कोई ऐसा घर हूँ जहां लकडी का फरनीचर ना हो यह लकडी के फरनीचर काम के साथ साथ घर की शूभा भी बढ़ाते हैं आजकल तो लकडी के बहुत सारे गिफ्ट के रूप में हम अपने घर में रखते हैं लेकिन यदि आप लकडी का कोई भी सामान अव खरीद रहे हैं तो थोड़ा साफधान होने की आपको जरूरत है पर ना आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है पास्तू के नुसार फरनीचर की संभंध में भी कुछ खास नियम बताए गए हैं यदि आप इन खास नियमों का पालन करते हैं तो आप कई वास्तू दोशों से बच जाते हैं और घर में सुख स्रमत भी बढ़ सकती है चले आपको बताते हैं कि घर में फरनीचर से जोड़ी कौन-कौन सी बातें ध्यान रखनी चाहिए आपको बता दें कि कभी भी मंगलबार, शनिवार और अमावस्या तिथी पर फरनीचर या नई लकड़ी खरीदना मानो बुरी शक्तियों को बुलावा देना है अगर आप नया घर बना रही हैं और उसमें लकड़ी का काम करवाना चाहते हैं तो उसे अपनी सुभधा अनुसार ना करवा कर वास्तु के अनुसार ही करवाएंगी तो आपके लिए बेहद ही शुब हो सकता है याद रहे कि लकड़ी का काम हमेशा उत्तर या पश्यम दिसा से शुरू होकर दक्षिड पूर्व दिशा में खत्म करवाना चाहिए कभी भी आपको घर पर फरनीचर बनवाना हो तो शुम महुरत देखकर बनवाएं और लकड़ी खरीद कर ही बनवाना चाहिए नई लकड़ी भोलकर भी उत्तर पूर्व या उत्तर पूर्व दिशा में ना रखें घर में साज सज्जा के लिए और आर्थिक नुकसान से बचने के लिए हलका फरनीचर उत्तर और पूर्व दिशा में सजाना चाहिए दियान रहे कि भारी फरनीचर दक्षिन और पश्यम दिसा में रखना चाहिए अब आप भी फरनीचर खरीदें तो उसके कलर का विश्य दियान रखें अलका रंग पॉजेटिव एनरजी बनाए रखता है वास्तु के नुसार घहरे रंग का फरनीचर नकारात मकता बढ़ाता है आपके घर या रूम में अगर फरनीचर कमरे की चट से टक्राता है तो ये अशुम माना जाता है इसलिए हमेशा याद रखें कि फरनीचर कभी भी घर की चट्र से नहीं टक्राना चाहिए बाजार से फरनीचर खरिदते समय इन सब बातों का ख्याल लखेंगे तो कोई भी परिशानी आपको नहीं होगी एक्स नाइन स्प्रिच्वल से या काशकी रिपाउड